अब जब वहां इतना बड़ा संकट है तब भी आप निर्णय नहीं ले रहे, Goa की जनता के हित में निर्णय नहीं ले रहे। आखिर आपकी क्या मजबूरी है कि आप मुख्यमंत्री का नाम नहीं ले पा रहे, नए मुख्यमंत्री का? Goa के ही भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं, डेप्यूटी स्पीकर हैं माइकल लो-, लोबो, उनकी टिप्पणियां सुनिए, वो बड़े खुलकर बोल रहे हैं, बड़ी ईमानदारी से, बड़ी स्पष्ट तरीके से वो बोल रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी संवैधानिक परंपराओं को समझती है, हमें ये उम्मीद है कि समझती है। Goa में ये स्थिति है कि जो स्पीकर है विधानसभा, जो एक निष्पक्ष भूमिका जिसकी होनी चाहिए, वो वहां मुख्यमंत्री जी के बिहाफ पर उनकी तरफ से राजनीतिक बात करते हैं, सरकार की उपलब्धियां गिनाते हैं। ये गंभीर समस्या है। Congress पार्टी की मेजॉरिटी Goa में है, Goa की असेंबली तुरंत बुलाई जाए, वहां आप देख लीजिए वोट कराकर, आपको स्पष्ट हो जाएगा कि कैसे वहां सरकार किसकी बननी चाहिए, वो आपके सामने हो जाए। हम भारतीय जनता पार्टी की तरह सत्ता लोलुप नहीं हैं, हम संविधान के तमाम नियमों को समझते हैं, उनका पालन करते हैं, लेकिन Goa की जनता की आवाज़ को हम नज़रअंदाज नहीं करेंगे।
हम Goa की गवर्नर को लगभग पांच बार मिल चुके हैं, उनको रिक्वेस्ट करके कि हमें फुल टाइम चीफ मिनिस्टर चाहिए. अगर फुल टाइम चीफ मिनिस्टर न दे तो कम से कम डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर दे. अगर आप डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर नहीं दे सकते तो कम से कम कोई एक्टिंग चीफ मिनिस्टर दे. अगर आप एक्टिंग चीफ मिनिस्टर न दे तो कम से कम आप किसी को इंचार्ज तो बनाओ. अगर किसी को इंचार्ज भी नहीं बना सकते, कम से कम जो इम्पोर्टेंट पोर्टफोलियो है वो तो आप बाकी मिनिस्टर को दे दें, ताकि Goa में सरकार तो चले. और नौ महीने बहुत लंबा समय होता है. Goa में ये BJP के लीडर्स कुछ डिसीजन नहीं ले पा रहे. हमें मालूम नहीं है कि इत-, ऐ-, ऐ-, ऐसी कौन सी मजबूरी है जो पंतप्रधान जो बोल रहा है कि वो डिसीजन लेने में एकदम ताकतवर है, अमित शाह जी जो उसका पार्टी का अध्यक्ष है, वो ये डिसीजन क्यों नहीं ले रहा है कि Goa को एक फुल टाइम चीफ मिनिस्टर वो दे सके. See, we have been demanding with the honourable Governor of Goa to call a special session of at least one day so that you can ask this government to prove the majority, because the three MLAs are in the hospital and the BJP president is on record saying that we have lost the majority and that is why we could not make the speaker and deputy speaker the minister. So he's on record.
Rafale डिलाच्या वेळार मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार केंद्रीय संरक्षण मंत्री आशिल्लो. पर्रीकाराक डिलाची सगळी म्हायती आसा. मोदी आनी अमीत शहान जर पर्रीकाराक राजिनामो दिवपाक लायलो जाल्यार पर्रीकार खंय बीजेपीक राफेल डिलाचेर एक्सपोज करतलो.
I don't have any doubt in my mind, in our, our party's mind, That Manohar Parrikar ji was a defense minister when this Rafale deal was struck. But as a defense minister, many files were with him. As a defense minister, many documents was with him, and he had lot of information on this Rafale deal. So we have no doubt that moment uh, Prime Minister and uh, BJP President pressurize him or demands his resignation or they try to remove him, that Manohar Parrikar will not keep quiet. He will reveal all the secret information, important information which can expose our Prime Minister.
Bureau report, Prudent.